हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे गॉस का नियम। तो देखिए आपको क्वेश्चन किस प्रकार से बन सकता है। स्थिर वैद्युतिकी में gouse ke niyam ka ullekh कीजिए, या फिर स्थिर वैद्युतिकी में गॉस के प्रमेय को गणितीय रूप में लिखिए। ये आपका क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा 2022 के बोर्ड एग्जाम के लिए Class-12th Physics का। देखिए बच्चों, यह क्वेश्चन 13, 14, 15, 16 अर्थात लगातार ये एक सीरीज में आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चलिए हम gouse ke niyam का यहाँ पे उल्लेख देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा गया है और अच्छे से इसको भी समझेंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है, इस नियम के अनुसार किसी बंद पृष्ठ से, कोई बंद पृष्ठ हो वह चाहे घन घनाभ कुछ भी हो सकता है, किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला कुल वैद्युत फ्लक्स फाई ई, किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला कुल वैद्युत फ्लक्स फाई ई उस पृष्ठ के भीतर स्थित कुल आवेश जो कि स्मॉल क्यू है उसका वन अपान एप्सिलॉन not गुना होता है। या फिर इसी को आप लिख सकते हैं फाई ई बराबर क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, जहां एप्सिलॉन not क्या है, निर्वात अथवा वायु की वैद्युतशीलता। तो आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और अच्छे से आपको गॉस के नियम याद हो गया होगा। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching this video. Have a great day.